हेलो बच्चों, मैं डॉक्टर Shikha Dixit, प्रवक्ता अर्थशास्त्र, राजकीय इंटर कॉलेज नोएडा, गौतम बुद्ध नगर से। बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे ट्वेल्थ की अर्थशास्त्र। ट्वेल्थ में अर्थशास्त्र को दो भागों में बांटा गया है, व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र। इसका प्रथम भाग है व्यष्टि अर्थशास्त्र, जो कि बच्चों हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं। बच्चों, हम व्यष्टि अर्थशास्त्र का प्रथम यूनिट पढ़ेंगे। प्रथम यूनिट है परिचय, जिसका आज हम प्रथम भाग पढ़ेंगे। और बच्चों, थोड़ा सा हम पिछले अपने क्लास का डिस्कस कर लेते हैं। जैसा हम लोगों ने इलेवेंथ में पढ़ा था भारतीय अर्थव्यवस्था और सांख्यिकी, लेकिन अब आप बिल्कुल ही एक नए प्रारूप से परिचित होंगे, व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र। और उम्मीद करती हूँ आपको इसे पढ़ने में अच्छा लगेगा और कोशिश रहेगी कि आप और हम दोनों मिलकर इसे बहुत अच्छे से समझेंगे और जहाँ भी आपकी समस्याएँ हैं मैं उन्हें समझाने की अच्छे से कोशिश भी करूँगी। बच्चों, आज जो हम परिचय का प्रथम भाग पढ़ रहे हैं उसमें देखेंगे हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। जैसा कि मैंने अभी बताया कि हम लोग पढ़ रहे हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र, तो सबसे पहले तो हम देखेंगे अर्थशास्त्र की परिभाषाएं। अर्थशास्त्र की परिभाषाएं, अर्थशास्त्र का विकास कैसे हुआ, जो कि हमारे हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण बिंदु हो जाता है। इसके बाद हम देखेंगे अर्थव्यवस्था क्या है, फिर हम देखेंगे आर्थिक क्रियाएं क्या हैं, इसके बाद हम देखेंगे आर्थिक समस्याएं क्या हैं, अर्थशास्त्र की विषय सामग्री क्या है, अर्थशास्त्र की प्रकृति क्या है, और अंत में हम महत्वपूर्ण प्रश्नों का डिस्कशन करेंगे। तो बच्चों, अब जब हम ये सारी चीज़ें पढ़ रहे हैं तो हमें देखना है कि अर्थशास्त्र का प्रारंभ कैसे हुआ है, यानी हमें क्या देखना है, अर्थशास्त्र की परिभाषाएं। बच्चों, जैसा कि मैंने अभी बोला, हम लोग पढ़ेंगे अर्थशास्त्र की परिभाषाएं। ये परिभाषाएं हमें अर्थशास्त्र का विकास दिखाती हैं और अगर हम एग्ज़ाम के दृष्टि से भी देखें तो बहुत महत्वपूर्ण है। बच्चों के लघु उत्तरीय प्रश्न होते हैं, उनमें प्रायः ये परिभाषा आती है। सबसे पहले हम देखते हैं भारत में अर्थशास्त्र का विकास। बच्चों, भारत में जो अर्थशास्त्र का विकास हुआ है वो जैसा कि आप लोगों ने सुना भी होगा, जानते भी होंगे, कौटिल्य नाम के महान आचार्य हुए हैं, जिन्हें हम चाणक्य भी कहते हैं, और जो सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के महामंत्री थे। इन्होंने अर्थशास्त्र नाम की पुस्तक लिखी। अगर हम कहें, अगर हम ये कहें कि दुनिया में पहली अर्थशास्त्र नाम की अगर कोई किताब लिखी गई थी तो वो भारत में लिखी गई थी, ये बात पूरी तरह से सही है। आ, लेकिन कुछ कारणों से इसे विश्वव्यापी प्रसिद्धि प्रसिद्धि नहीं मिल पाई। तो बच्चों, हम देख रहे हैं यहाँ पे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जो अर्थशास्त्र नाम का ग्रंथ है वो किसने लिखा है, कौटिल्य ने लिखा है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि आगे अर्थशास्त्र का विकास किस तरह से हुआ। तो अब अर्थशास्त्र के विकास के संबंध में जो सबसे पहला नाम आता है, जो कि ब्रिटिश अर्थशास्त्री थे, वो प्रोफेसर एडम स्मिथ हैं। एडम स्मिथ को हम अर्थशास्त्र का जनक भी कहते हैं। उन्होंने 1776 में एक पुस्तक लिखी, an inquiry into the nature and causes of wealth of nation. इसमें उन्होंने अर्थशास्त्र की एक परिभाषा दी। उन्होंने कहा अर्थशास्त्र धन संबंधी विज्ञान है, अर्थात अर्थशास्त्र धन से संबंधित विभिन्न क्रियाओं का अध्ययन करता है। तो अर्थशास्त्र को प्रोफेसर एडम स्मिथ ने धन से जोड़ दिया। इस बिंदु को लेकर उनकी बहुत सारी आलोचनाएँ भी हुई। आ, कहा गया कि अर्थशास्त्र सिर्फ धन का ज्ञान कैसे हो सकता है, धन का अध्ययन कैसे हो सकता है, क्योंकि अर्थशास्त्र तो मनुष्य का अध्ययन करता है, मनुष्य से संबंधित क्रियाओं का अध्ययन करता है। तो बच्चों, इस परिभाषा को लेकर एडम स्मिथ को बहुत सारी आलोचनाओं का भी शिकार होना पड़ा और फिर इस तरह से इसका क्रमबद्ध विकास हुआ और दूसरी अन्य परिभाषाएं आई। एडम स्मिथ अर्थशास्त्र के जनक है बच्चों, ये बात बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, इसलिए हमें इनकी परिभाषा को भी बच्चों बहुत ध्यान से पढ़ना है। बच्चों, एडम स्मिथ की परिभाषा की आलोचना हुई, उसके बाद एक नई परिभाषा आई, कल्याण संबंधी परिभाषा। कल्याण संबंधी परिभाषा प्रोफेसर मार्शल ने दी थी। उन्होंने 1890 में एक पुस्तक लिखी, प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स, जिसमें उन्होंने कल्याण संबंधी परिभाषा दी। प्रोफेसर मार्शल ने मनुष्य के कल्याण की बात की। प्रोफेसर मार्शल का कहना था कि हम उन आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं जो मनुष्य का कल्याण करती है। आर्थिक क्रियाओं का तो हम अध्ययन करते हैं, लेकिन जिन आर्थिक क्रियाओं का संबंध मनुष्य के कल्याण से हो, हम उन आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। उन्होंने कहा यह एक तरफ धन का अध्ययन करता है और दूसरी तरफ जो अधिक महत्वपूर्ण है, यह मनुष्य के अध्ययन का एक भाग है। इसके बाद अगला हम देखते हैं परिभाषा का और अधिक विकास हुआ। इसके बाद आई दुर्लभता संबंधी परिभाषा, जो कि प्रोफेसर रॉबिन्स ने दी थी। दुर्लभता संबंधी परिभाषा क्या है बच्चों, हम समझेंगे। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि हमारे पास जो भी साधन होते हैं, चाहे उत्पादक के पास उत्पादन करने के साधन हो, चाहे उपभोक्ता के पास वस्तु खरीदने के साधन है, कोई भी साधन है, उपभोक्ता वस्तुएं किससे खरीदता है? धन से। उत्पादक उत्पादन किससे करता है? उत्पादन के साधनों से। हम देखते हैं ये दोनों ही सीमित हैं, सीमित हैं यानी दुर्लभ हैं। प्रोफेसर रॉबिन्स ने परिभाषा दी दुर्लभता संबंधी, इसे हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं सीमित। तो उत्पादक के पास उत्पादन करने संबंधी साधन सीमित होते हैं, उपभोक्ता के पास उपभोग करने संबंधी साधन सीमित होते हैं। तो अब अर्थशास्त्र के अर्थशास्त्र के जो प्रमुख विषय हो जाता है वो दुर्लभता संबंधी। उन्होंने कहा अर्थशास्त्र वह विज्ञान है जो असीमित आवश्यकताओं तथा वैकल्पिक प्रयोग वाले सीमित साधनों से संबंधित मानवीय आचरणों का अध्ययन करता है। अब बच्चों यहाँ पे आप समझना सीमित साधन, तो ये सीमित साधन ही दुर्लभता को बताते हैं क्योंकि ये साधन सीमित है अर्थात दुर्लभ है। तो व्यक्ति सीमित साधन और कैसे हैं, वैकल्पिक प्रयोग, हम बहुत सारे चीज़ों में इनका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे धन है, धन से हम बहुत सारी चीज़ें ले सकते हैं, हम भोजन भी प्राप्त करते हैं, घर भी बनाते हैं, कपड़े भी खरीदते हैं। तो धन के कैसे प्रयोग हैं, वैकल्पिक प्रयोग, और सीमित भी है वैकल्पिक भी है, तो हम कह सकते हैं दुर्लभ भी है और वैकल्पिक भी है। इसलिए रॉबिन्स की परिभाषा को दुर्लभता संबंधी परिभाषा कहा गया कि कैसे हम सीमित और वैकल्पिक प्रयोग वाले साधनों से अपनी असीमित आवश्यकताओं की पूर्ति करें। तो अर्थशास्त्र इसी विषय का अध्ययन करता है। इसके बाद अर्थशास्त्र की परिभाषा का एक नया स्वरूप आया, विकास संबंधी परिभाषा। विकास संबंधी परिभाषा, प्रोफेसर सैमुअल्सन ने विकास संबंधी परिभाषा दी। उन्होंने कहा कि अर्थशास्त्र इस बात का अध्ययन करता है कि व्यक्ति और समाज द्रव्य का प्रयोग करते हुए अथवा ना करते हुए, द्रव्य मतलब धन, कि व्यक्ति या समाज द्रव्य का प्रयोग करते हुए अथवा ना करते हुए। बच्चों में एक बात क्लियर कर दूं, उन्होंने कहा ना करते हुए, यानी एक समय था जब हम वस्तु विनिमय वाले समाज में भी रहते थे, इसलिए धन का प्रयोग करते हुए अथवा ना करते हुए एक समय अवधि के भीतर विभिन्न वस्तुओं का उत्पादन करने के लिए वैकल्पिक उपयोग वाले सीमित साधनों के प्रयोग का चुनाव किस प्रकार करेगा। यहाँ पे भी उन्होंने यही बात कही कि जो वैकल्पिक प्रयोग वाले सीमित साधन हैं उनका प्रयोग कैसे करेगा समाज या व्यक्ति, उनसे उत्पादन कैसे करेगा। इस आ, समस्या का हम अर्थशास्त्र में अध्ययन करते हैं। तो सैमुअल्सन की परिभाषा विकास संबंधी परिभाषा है। बच्चों यहाँ पे हम पढ़ने के साथ साथ कुछ हम महत्वपूर्ण बिंदुओं पर भी ध्यान अपना देते चलेंगे। जैसे एग्ज़ाम में प्रायः ये क्वेश्चन आते हैं, विकास संबंधी परिभाषा किसने दी, आ, कल्याण संबंधी परिभाषा किसने दी, अर्थशास्त्र के जनक कौन थे, प्रोफेसर एडम स्मिथ की पुस्तक का नाम बताइए, तो आदि इस तरह के प्रश्न प्रायः परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो आपको पढ़ाई के साथ इन बिंदुओं पर ध्यान देते चलना है। अब बच्चों हम आगे बढ़ते हैं अपने इस यूनिट में। बच्चों व्यष्टि अर्थशास्त्र सर्वप्रथम 1933 में रेगनर फ्रिश नाम के अर्थशास्त्री ने शब्द दिया था। व्यष्टि अर्थशास्त्र इसमें अर्थव्यवस्था के किसी एक भाग का अध्ययन करते हैं, जैसे एक उपभोक्ता अथवा एक फर्म। मैंने अभी जब अर्थशास्त्र की विषय सामग्री पढ़ी थी उसमें भी मैंने बताया कि आधुनिक मत के हिसाब से अर्थशास्त्र को दो भागों में बांटा गया, व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र। क्योंकि हम व्यष्टि अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं तो इसे थोड़ा सा और हम स्पष्ट रूप से समझ लेते हैं। जैसे ये आपके सामने एक गोला बना हुआ है, इसे हमने अर्थव्यवस्था माना हुआ है। ये पूरा राउंड क्या है? ये एक अर्थव्यवस्था है। इसके अंदर हम जो ब्लू कलर के छोटे-छोटे गोले देख रहे हैं, ये हमें उत्पादन की विभिन्न इकाइयों को दिखा रहा है। ये उत्पादन की जो विभिन्न इकाइयाँ हैं, इनमें से अगर हम किसी एक इकाई का अध्ययन करते हैं तो ये व्यष्टि अर्थशास्त्र कहलाएगी। मान लीजिए हम सिर्फ एक इकाई का इसमें से अध्ययन कर रहे हैं तो ये क्या कहलाएगी? व्यष्टि अर्थशास्त्र। और अगर हम इस पूरी अर्थव्यवस्था का अध्ययन कर रहे हैं तो ये कहलाएगा समष्टि अर्थशास्त्र। बच्चों, हमने अभी समझा कि जब हम अर्थव्यवस्था की किसी एक इकाई का अध्ययन करते हैं या छोटी इकाई का अध्ययन करते हैं तो वह व्यष्टि अर्थशास्त्र कहलाती है, और जब हम संपूर्ण अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं तो वह समष्टि अर्थशास्त्र कहलाता है। बच्चों, अध्ययन की दृष्टि से कभी-कभी इनमें परिवर्तन आ जाता है। जब हम पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था की बात करते हैं तो पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था उस समय हमारे लिए समष्टि अर्थशास्त्र बन जाती है, और उसके अंतर्गत अगर हम किसी एक देश की अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं तो वो उस समय व्यष्टि अर्थशास्त्र बन जाती है। हम छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था हमारे लिए समष्टि अर्थव्यवस्था है। भारतीय अर्थव्यवस्था में उत्पादन करने वाली विभिन्न उत्पादन इकाई में से किसी एक इकाई का हम अध्ययन कर रहे हैं तो वो हमारे लिए व्यष्टि अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र का हिस्सा है। लेकिन जब हम पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था की बात कर रहे हैं तो पूरी दुनिया हमारे लिए समष्टि अर्थशास्त्र का अध्ययन है, और उसमें से जब हम भारतीय अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं तो ये भारतीय अर्थव्यवस्था हमारे लिए व्यष्टि अर्थशास्त्र है। बच्चों, अब हम पढ़ते हैं सामान्य अर्थव्यवस्था क्या है। जब हम अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले तो हमें जानना है कि अर्थव्यवस्था है क्या। तो अर्थव्यवस्था क्या है? अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जहाँ विभिन्न आर्थिक क्रियाएं की जाती हैं वो अर्थव्यवस्था है। अब बच्चों, आप एग्जाम्पल आपको इसका कैसे समझना है, आपको अपने आसपास की आर्थिक क्रियाएं देखना है। आप घर से बाहर निकलते हैं, आप किसी दुकान पे सामान लेने जाते हैं, आपके पेरेंट्स कोई ना कोई व्यवसाय या कोई ना कोई नौकरी करते हैं, तो आपको ऐसे अब अर्थव्यवस्था को समझना शुरू करना है। तो अर्थव्यवस्था को समझना हम शुरू करते हैं। कैसे करेंगे? अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए विभिन्न आर्थिक क्रियाएं। अब आप सोचिए आपकी आवश्यकताएं क्या हैं? बहुत सारी आवश्यकताएं, खाना, भोजन, कपड़ा, पढ़ाई, किताबें, बहुत सारी आवश्यकताएं। इनकी पूर्ति के लिए आर्थिक क्रिया करते हैं। कौन सी आर्थिक क्रिया करते हैं? व्यवसाय करते हैं या नौकरी करते हैं। तो अर्थव्यवस्था बिल्कुल समझ में आया आपको। अर्थव्यवस्था जहाँ पर आर्थिक क्रियाओं की पूर्ति के लिए विभिन्न आर्थिक क्रियाएं होती हैं वो अर्थव्यवस्था है।
आ, तो अर्थव्यवस्था को हम एक तरीके से और देख सकते हैं। अर्थव्यवस्था में क्या होता है? उपभोग होता है और उत्पादन होता है। अर्थव्यवस्था इन दो चीज़ों का योग भी है, उपभोग और उत्पादन का, क्योंकि हमने कहा आवश्यकताओं की पूर्ति, यानी हमें क्या चाहिए? उपभोग। हम उपभोग करते हैं आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए। जहाँ विभिन्न आर्थिक क्रियाएं होती हैं, तो आर्थिक क्रिया क्या हो रही है? उत्पादन हो रहा है। तो संक्षेप में आप कह सकते हैं अर्थव्यवस्था जहाँ पर उपभोग और उत्पादन होता है वह अर्थव्यवस्था है। बच्चों यहाँ पे ये देखना भी आवश्यक है, उपभोग कौन करता है? उपभोग करता है उपभोक्ता, यानी हम सब लोग उपभोक्ता हैं, हम सब लोग वस्तुओं का प्रयोग करते हैं। उत्पादन कौन करता है? उत्पादन करता है बच्चों उत्पादक। जो आप बहुत आसान शब्दों में समझिए, जैसे कि विभिन्न फैक्ट्रियां हैं, विभिन्न कंपनी है, उनमें कुछ ना कुछ उत्पादन हो रहा है। वो उत्पादन किस लिए हो रहा है? हम लोगों की आवश्यकता की पूर्ति के लिए या हम लोगों के उपभोग के लिए वो उत्पादन हो रहा है। उपभोक्ता और उत्पादन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये उपभोक्ता के लिए उत्पादन हो रहा है। तो बच्चों समझ में आया अर्थशास्त्र क्या है? अर्थशास्त्र उपभोग और उत्पादन से मिलकर बना है। बच्चों अब हम पढ़ते हैं आर्थिक क्रिया। अभी हमने अर्थव्यवस्था में क्या पढ़ा? जहाँ पर आर्थिक क्रियाएं होती हैं। अब ये आर्थिक क्रिया क्या होती है हमें ये भी समझना है। अर्थ अर्थव्यवस्था में उपलब्ध सीमित साधनों द्वारा अपनी आवश्यकता की पूर्ति करना ही आर्थिक क्रिया है। आर्थिक क्रिया क्या है? अर्थव्यवस्था में उपलब्ध सीमित साधनों के प्रयोग के द्वारा अपनी आवश्यकता की पूर्ति करना आर्थिक क्रिया है। अर्थव्यवस्था में उपलब्ध जो साधन है वो सीमित हैं। उत्पादन के साधनों को प्रमुखता पांच भागों में बांटा गया है, जो आपने पिछले कक्षाओं में भी पढ़े हैं। भूमि, श्रम, पूंजी, साहस और संगठन। हम इन पांचों को उत्पादन के प्रमुख साधन मानते हैं। तो ये हमें कैसे रूप में प्राप्त हुए हैं? सीमित रूप में प्राप्त हुए हैं। उनकी सीमितता के कुछ भी कारण हो सकते हैं, मानवीय कारण हो सकते हैं या प्राकृतिक कारण भी हो सकते हैं। तो जो अर्थव्यवस्था में उपलब्ध सीमित साधन है, इनके द्वारा हम अपनी जो आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। आवश्यकताओं की पूर्ति कैसे करते हैं? उत्पादन के माध्यम से। तो हम कह सकते हैं कि सीमित साधनों के द्वारा हम जो उत्पादन करते हैं, ये पूरी प्रक्रिया कहलाती है आर्थिक क्रिया। आर्थिक क्रिया में क्या क्या चीज़ आती है? आर्थिक क्रिया में आता है उपभोग आता है, उत्पादन आता है, विनिमय आता है और निवेश आता है। आर्थिक क्रियाओं को हमने चार भागों में बांटा। सबसे पहले समझते हैं बच्चों, उपभोग क्या है। जैसा कि मैंने अभी बताया, हम सब लोग हैं उपभोक्ता, हम सब लोग वस्तुओं का प्रयोग करते हैं। तो हम लोग उपभोग करते हैं, जो वस्तु का प्रयोग करना हुआ उपभोग।
किसी भी वस्तु के प्रयोग के द्वारा अपनी आवश्यकता को संतुष्ट करना उपभोग कहलाता है। आपको भूख लगी, आपने एक प्लेट खाना लिया और खाना खाया, आपने खाने के द्वारा अपनी जो भूख की आवश्यकता थी उसे संतुष्ट किया, तो ये पूरी प्रक्रिया क्या कहलाई? उपभोग। उपभोग के बाद बच्चों हम आते हैं उत्पादन पे। उत्पादन क्या है? किसी भी वस्तु में उपयोगिता का सृजन करना या उपयोगिता का निर्माण करना उत्पादन कहलाता है। अब उपयोगिता का सृजन या निर्माण करना, क्योंकि हमें हर वस्तु प्रकृति ने कहीं ना कहीं हमें प्राकृतिक रूप से दी है, तो हम सब क्या करते हैं या एक उत्पादक क्या करता है, उसमें उपयोगिता डाल देता है। एग्जाम्पल के लिए आप टेबल और चेयर पे बैठ के पढ़ते हैं, तो टेबल और चेयर किस चीज़ की बनी हुई है? लकड़ी। क्या लकड़ी मनुष्य ने बनाई है? नहीं, लकड़ी हमें प्रकृति ने दी है, मनुष्य ने उसमें एक उपयोगिता डाली, उसे एक आकार दे दिया, उसे एक फिनिशिंग दे दी, जिसके द्वारा उसमें उपयोगिता आ गई। तो उत्पादन क्या हुआ? उपयोगिता का सृजन करना, उपयोगिता का निर्माण करना उत्पादन कहलाता है। उत्पादन के बाद बच्चों हम देखेंगे विनिमय। विनिमय तो आपने पिछली कक्षाओं में भी पढ़ा है। वस्तुओं का आदान प्रदान विनिमय कहलाता है। वस्तु का आदान प्रदान हो या वस्तु लेने का कोई दूसरा माध्यम भी हो सकता है। जैसे आज के समाज में हम मौद्रिक विनिमय के युग में रह रहे हैं, हम सभी लोग विनिमय करते हैं। बच्चों आप भी विनिमय करते हो, आपको किताब लेने जाना है, आप एक किताब की दुकान पे गए, आपने पैसे दिए और बदले में क्या लिया? किताब ली। तो आपने क्या किया? विनिमय। तो विनिमय क्या है? आदान प्रदान। विनिमय के बाद आता है निवेश। निवेश का मतलब होता है भविष्य के लिए पूंजी का निर्माण करना, भविष्य के लिए पूंजी बनाना। बहुत छोटे से एग्जाम्पल से बताती हूँ। मान लीजिए आपके पेरेंट्स ने एक दुकान खरीदी, वो कहलाएगा निवेश। क्यों कहलाएगा? क्योंकि उन्हें भविष्य के लिए पूंजी बनाई, उस दुकान से वो और अधिक आय की प्राप्ति करेंगे या और अधिक आय कमाएंगे, तो ये क्या कहलाएगी? निवेश। बच्चों मैं हर बार एक ही बात कहना चाहती हूँ कि आपको अर्थशास्त्र समझने के लिए अपने आसपास और अपने घर में होने वाली आर्थिक क्रियाओं को समझना पड़ेगा। अब बच्चों हम बढ़ते हैं आगे, आर्थिक क्रिया के बाद पढ़ेंगे अर्थशास्त्र की समस्या क्या है। बच्चों ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है, अर्थशास्त्र की समस्या क्या है, क्योंकि हम अर्थशास्त्र पढ़ने जा रहे हैं तो हमें जानना होगा कि अर्थशास्त्र की समस्या क्या है, हम अर्थशास्त्र क्यों पढ़ रहे हैं। अर्थशास्त्र की प्रमुख समस्या है चुनाव की समस्या। अब चुनाव किसका चुनाव, कौन, हमें अर्थशास्त्र में कौन सा चुनाव पढ़ना होगा?
सीमित साधन और असीमित आवश्यकताओं के बीच चुनाव। हमारे पास साधन सीमित हैं, प्रत्येक व्यक्ति के पास साधन सीमित है और प्रत्येक उत्पादक के पास भी साधन सीमित है। व्यक्ति के पास साधन क्या होता है? धन। हम सब लोगों को अगर अपनी किसी भी आवश्यकता की पूर्ति करना है तो हमारे पास उसका एक ही मात्र साधन है धन। तो धन कैसा है? सीमित। हमारे पास असीमित नहीं है कि हम अपनी सारी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकें। उत्पादक के पास साधन क्या है? भूमि, श्रम, पूंजी, साहस और संगठन। ये भी सीमित है, तो उत्पादक भी हर चीज़ का उत्पादन नहीं कर सकता। तो जो अर्थशास्त्र की प्रमुख समस्या है वो सीमित साधन और असीमित आवश्यकताओं के बीच चुनाव की समस्या। जैसा कि बच्चों हम लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है सीमित साधन और असीमित आवश्यकताएं। तो अर्थशास्त्र की प्रमुख समस्या हुई सीमित साधन और असीमित आवश्यकताओं के बीच चुनाव की समस्या। इसे भी एक छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं। आ, आपको आपके पेरेंट्स पैसे देते हैं, मार्केट से आपको कपड़े लेने जाने हैं, तो आप सोचते हैं आप बहुत सारे कपड़े ले लें क्योंकि आपकी आवश्यकताएं असीमित है, अच्छा लगता है बच्चों को नए नए कपड़े पहनना, बहुत सारे कपड़े पहनना, लेकिन आपके पास साधन कैसा है? सीमित। बच्चों इसे हम एक छोटे से एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। आपके पेरेंट्स ने आपको आ, कुछ धन दिया, कुछ पैसे दिए बाज़ार से कपड़े लाने के लिए। अब आप बाज़ार जाके चाहते हैं कि आपको बहुत सारे कपड़े मिल जाएं, बहुत अच्छे अच्छे कपड़े मिल जाएं, लेटेस्ट फैशन के कपड़े मिल जाएं, यानी क्योंकि आवश्यकताएं सीमित हैं और आप सभी बच्चों को अच्छे अच्छे कपड़े पहनना अच्छा लगता है। लेकिन आप क्या ऐसा कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास उन कपड़ों को ख़रीदने का जो साधन है, जो पैसे हैं, वो सीमित हैं। उनसे आप सिलेक्टेड या सीमित कपड़े ही खरीद सकते हैं। सिलेक्टेड मतलब चुनाव, यहाँ आपको फिर चुनाव करना है। आप कौन से कपड़े खरीदेंगे, आप देखेंगे आपके पास कितना धन है और आपको कौन से कपड़े खरीदने हैं। तो यहाँ आपने क्या किया? चुनाव। तो बच्चों समझ में आया, अर्थशास्त्र की प्रमुख समस्या चुनाव की समस्या है। बच्चों अब हम यहाँ समझेंगे अर्थव्यवस्था की प्रमुख समस्याएं क्या हैं, एक अर्थव्यवस्था में क्या-क्या समस्या आती है। तो अर्थव्यवस्था की हम देखते हैं, पहली समस्या है किस वस्तु का उत्पादन किया जाए। एक जो उत्पादक है उसके सामने सदा ही एक समस्या रहती है कि वो किस वस्तु का उत्पादन करे, क्योंकि बहुत सारी वस्तुओं का उत्पादन किया जा सकता है, लेकिन जैसा कि अभी हमने पहले भी पढ़ा था कि जो उत्पादन के साधन हैं वो कैसे हैं? सीमित हैं। आ, किसी उत्पादक के पास आ, कितने साधन मौजूद हैं, किस वस्तु का उत्पादन कर सकता है, इसका भी चुनाव करना पड़ता है। एक उत्पादक के सामने सदैव ही समस्या होती है कि वो किस वस्तु का उत्पादन करे।
दूसरी समस्या है कितना उत्पादन किया जाए। कितना उत्पादन, अर्थव्यवस्था की मांग को समझना, कहीं ऐसा ना हो जाए अति उत्पादन हो जाए, माल बिना बिका रह जाएगा, कम उत्पादन हो जाएगा तो लोगों की मांग पूरी नहीं हो पाएगी। तीसरी समस्या है उत्पादक के साधनों को कितनी आय दी जाए। हमने अभी उत्पादन के साधन पढ़े, पांच साधन हैं, भूमि, श्रम, पूंजी, साहस और संगठन। अब जब ये साधन काम करेंगे उत्पादन करने के लिए तो हमें इन्हें इनकी आय भी देनी है। भूमि को हम लगान देते हैं, श्रमिक को मजदूरी देते हैं, पूंजी को ब्याज देते हैं, साहसी को लाभ मिलता है और संगठन को वेतन मिलता है। तो उत्पादन के जो साधन हैं उनकी आय है कितनी दी जाए, इसका निर्धारण हम कैसे करेंगे? तो अर्थव्यवस्था की एक समस्या ये भी है कि उनकी उचित आय का निर्धारण हो। साधनों का पूर्ण प्रयोग, जैसा कि बच्चों हम देख पा रहे हैं, साधनों का पूर्ण प्रयोग। जो भी उत्पादन के साधन हैं, भूमि, श्रम, पूंजी, साहस, संगठन, इन्हें इनका जो प्रयोग करना है उनका पूर्ण रूप से प्रयोग किया जाए। कहीं ऐसा ना हो अर्थव्यवस्था में इन संसाधनों की बर्बादी हो, इनका पूरी तरीके से प्रयोग ना हो पाए, क्योंकि हमें साधन सीमित रूप में मिले हैं। अगर कोई अर्थव्यवस्था इनका ठीक से प्रयोग नहीं करेगी तो क्या होगा, अर्थव्यवस्था पिछड़ना शुरू हो जाएगी। अंतिम बिंदु है आर्थिक विकास की समस्या। अब जो अर्थव्यवस्था के सामने हमेशा एक समस्या है आर्थिक विकास की समस्या, जो बहुत महत्वपूर्ण समस्या है। हम सारी आर्थिक क्रियाएं करते हैं, उनका उद्देश्य अंतिम रूप में हम देखें तो होता है देश का आर्थिक विकास। कोई भी निर्णय सरकार लेती है या कोई भी लेती है तो उसका एक अंतिम उद्देश्य होता है आर्थिक विकास की समस्या। बच्चों, इसे मैं आज के परिप्रेक्ष्य में आपको समझाना चाहती हूँ। आज हम लोग कोविड नाइन्टीन जैसी महामारी से लड़ रहे हैं, जिसके चलते हमारी सरकार को बहुत सारे निर्णय लेने पड़े, जैसे लॉकडाउन का निर्णय, जिससे आर्थिक गतिविधियां प्रभावित हुई और हमने देखा समस्या आने लगी कि अर्थव्यवस्था पिछड़ रही है। तो आप देख रहे हैं ना कि अर्थव्यवस्था के सामने कितनी बड़ी समस्या हो गई, विकास की समस्या बहुत महत्वपूर्ण समस्या है और उसके अनुरूप एक उत्पादक को, एक व्यवसायी को, एक सरकार को निर्णय लेने पड़ते हैं कहीं आर्थिक विकास देश का पिछड़ ना जाए। तो हमें आर्थिक विकास को देखना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। बच्चों, अब हम पढ़ेंगे अर्थशास्त्र की विषय सामग्री। विषय सामग्री का मतलब अर्थशास्त्र में हम क्या-क्या पढ़ते हैं, अर्थशास्त्र को हम कितने भागों में बांटकर पढ़ते हैं, अर्थशास्त्र के अंतर्गत क्या-क्या आता है।
तो विषय सामग्री के संबंध में दो मत होते हैं। सबसे पहला है परंपरावादी मत, इसे हम प्राचीन दृष्टिकोण भी कहते हैं। परंपरावादी अर्थशास्त्री कुछ प्रमुख अर्थशास्त्री थे जिसमें Adam Smith, professor J B Say, professor Malthus और प्रोफेसर रिकार्डो आदि के नाम प्रमुख रूप से लिए जाते हैं। इन्होंने अर्थशास्त्र की विषय सामग्री को पांच भागों में बांटा: उपभोग, उत्पादन, विनिमय, वितरण और राजस्व। तो बच्चों, हम सबसे पहले समझते हैं ये उपभोग, उत्पादन, विनिमय, वितरण और राजस्व क्या है। सबसे पहले हम समझते हैं उपभोग। किसी वस्तु के प्रयोग के द्वारा अपनी आवश्यकता की संतुष्टि करना उपभोग कहलाता है। तो जब अर्थशास्त्र की विषय सामग्री में हम उपभोग को पढ़ते हैं तो उपभोग के अंतर्गत हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं, जैसे उपभोक्ता कहाँ संतुलन में होता है, उपभोक्ता की मांग कैसे है, उपभोक्ता की कीमत कैसे निर्धारण होता है, हम बहुत सारी चीज़ें इसके अंतर्गत पढ़ते हैं। इसके बाद आता है उत्पादन। उत्पादन किसी वस्तु में उपयोगिता का सृजन करना या उपयोगिता का निर्माण करना उत्पादन कहलाता है। उत्पादन के अंतर्गत हम उत्पादन संबंधी विभिन्न नियम पढ़ते हैं, लागत संबंधी विभिन्न नियम इसके अंतर्गत हम पढ़ते हैं। अगला है विनिमय। विनिमय का मतलब हुआ आदान प्रदान। तो विनिमय जैसा कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं, आदान प्रदान, चाहे वो वस्तुओं का आदान प्रदान हो चाहे मौद्रिक आदान प्रदान हो, विनिमय कहलाता है आदान प्रदान। इसके बाद हम पढ़ते हैं वितरण। वितरण क्या हुआ? उत्पादन के विभिन्न साधनों को उनकी आय देना। तो उनकी आय देने संबंधी जो भी नियम सिद्धांत हैं वो वितरण के अंतर्गत आ जाते हैं। अंत में है राजस्व। जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, राजा की आय। तो एक राज्य की आय व्यय संबंधी क्रियाओं का अध्ययन हम इसके अंतर्गत करते हैं। एक राज्य हो अथवा एक देश संबंधी जो भी आर्थिक क्रियाएं हैं, कैसे एक राजा आय प्राप्त करता है या कोई सरकार आय प्राप्त करती है और कैसे उसे जन कल्याण के लिए व्यय करती है, इन सभी आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन हम राजस्व के अंतर्गत करेंगे। बच्चों, अर्थशास्त्र की विषय सामग्री के संबंध में एक दूसरा दृष्टिकोण भी है जिसे हम आधुनिक दृष्टिकोण कहते हैं। इन्होंने अर्थशास्त्र की समस्त विषय सामग्री को दो भागों में बांटा है, व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र। और बच्चों, जैसा कि मैंने इस अध्याय को प्रारंभ करने पर ही आपको बता दिया था, हम लोग अभी पढ़ रहे हैं व्यष्टि अर्थशास्त्र और हमारे अर्थशास्त्र का जो दूसरा भाग है वो समष्टि अर्थशास्त्र। तो ट्वेल्थ में हम जो अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं वो व्यष्टि अर्थशास्त्र और समष्टि अर्थशास्त्र में ही बटा हुआ है।
तो हम सबसे पहले देखते हैं कि व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या है, समष्टि अर्थशास्त्र क्या है। व्यष्टि का मतलब हुआ छोटा, इंग्लिश में हम इसे माइक्रो भी बोलते हैं। जब हम अर्थव्यवस्था के किसी एक छोटे भाग का अध्ययन करते हैं, एक व्यक्ति की आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन करते हैं, एक व्यक्ति की मांग का अध्ययन करते हैं, तो ये कहलाता है व्यष्टि अर्थशास्त्र। इसके बाद आता है समष्टि अर्थशास्त्र। जब हम संपूर्ण अर्थव्यवस्था का अध्ययन करते हैं तो वह आ जाता है समष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत। बच्चों, अब हम समझेंगे अर्थशास्त्र की प्रकृति कैसी है। अर्थशास्त्र को हम विज्ञान मानते हैं। हमने जैसे एडम स्मिथ की परिभाषा भी पढ़ी, उन्होंने कहा कि धन का विज्ञान है, मार्शल ने कहा कल्याण का विज्ञान है, तो हमने अर्थशास्त्र को विज्ञान कहा है। तो विज्ञान कैसा विज्ञान है? विज्ञान दो तरह का होता है, वास्तविक विज्ञान और आदर्श विज्ञान। तो इस विषय पर हमेशा विवाद रहा है कि अर्थशास्त्र कैसा विज्ञान है। वास्तविक विज्ञान का काम है नियम और सिद्धांतों का प्रतिपादन करना, जो कि हम अर्थशास्त्र विषय में करते हैं। अर्थशास्त्र विभिन्न आर्थिक क्रियाओं से संबंधित नियमों एवं सिद्धांतों का प्रतिपादन करता है। आदर्श विज्ञान का काम है यह देखना कि वो नियम मानव कल्याण में कार्य कर रहे हैं अथवा नहीं। वो नियम तभी सही हैं यदि उनसे समाज का और मनुष्य का कल्याण हो रहा है। तो अगर हम अर्थशास्त्र देखें तो अर्थशास्त्र भी यह कार्य करता है। प्रत्येक आर्थिक नियम को लागू होने से पहले हम ये सब देखते हैं कि वह नियम कहीं किसी का अहित तो नहीं कर रहा है, कहीं किसी का नुकसान तो नहीं कर रहा है। तो अगर इस दृष्टि से देखें तो अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान के साथ-साथ आदर्श विज्ञान भी है। इसे हम एक बहुत छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं। कर प्रणाली। कर बहुत आवश्यक है किसी भी राज्य के लिए, क्योंकि वह राज्य की जो आय का प्रमुख स्रोत होता है। तो कर तो लगाना है सरकार को, क्योंकि वो आय का स्रोत है। कर संबंधी विभिन्न नियम बनाए गए हैं और कहा गया है कि कर लगाना एक राज्य के लिए या एक देश के लिए बहुत आवश्यक है। तो ये नियम किसके अंतर्गत आएंगे? वास्तविक विज्ञान के संबंध अंतर्गत आएंगे। लेकिन वहीं हम दूसरी तरफ देखते हैं कि कहीं कर लगाने से किसी व्यक्ति का अहित ना हो, कहीं ऐसा ना हो किसी निर्धन व्यक्ति पर अधिक कर का बोझ पड़ जाए। तो जो ये विश्लेषण है ये आदर्श विज्ञान के अंतर्गत आता है। तो हम निष्कर्षता कह सकते हैं कि अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान के साथ-साथ आदर्श विज्ञान है और इसका यही स्वरूप अर्थशास्त्र को एक कल्याणात्मक रूप देता है। आ, बच्चों, यहाँ पर हमारी फर्स्ट यूनिट का प्रथम भाग खत्म हो रहा है। अंत में हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर और चर्चा कर लेते हैं।
जो हमारे आज के विषय के महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इनका, जिनका अध्ययन करेंगे और आप घर पर इन्हें गृह कार्य के रूप में करेंगे। पहला प्रश्न है हमारा, व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र में अंतर बताइए। अभी आप लोगों ने पढ़ा व्यष्टि अर्थशास्त्र क्या है, समष्टि अर्थशास्त्र क्या है। तो आपका सबसे पहला गृह कार्य है व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र में अंतर। एग्जाम की दृष्टि से देखें तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अर्थव्यवस्था की प्रमुख समस्याएं क्या हैं, ये भी अभी हमने अध्ययन किया था। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र वास्तविक विज्ञान के साथ साथ आदर्श विज्ञान भी है, समझाइए। तो ये तीनों प्रश्न हैं, ये आपको गृह कार्य के रूप में करने हैं। बच्चों, आज के लिए इतना। आप गृह कार्य करेंगे और जो कुछ भी मैंने पढ़ाया इसे आप घर पर पढ़ेंगे और अगली बार हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ।